है कि अगर अगर हर्दिक व्लॉक तो कैसे आप सब बढ़ी जाओं के तो काफी दिनों से गाड़ी जो है वाइक जो है मेरा वह सर्विस्टिक नहीं हुआ था जब आपका करवा के गहते तब से सब्सक्राइब अगर भी एक त्राइबलिंग पर जब बाइक से जाओंगा इसलिए वाइक को फूल मेंटेन करना जरूरी है उसका अगहे जो अगला टायर है उसको भी चेंज करवाना है काफी पुराना हो चुका है उसको चेंज करवाएंगे तो फिलाल के अभी में जा रहा हो अपने दोस्की शॉप पे उसकी टाई की शॉप है लालबाक के तो थोड़ा बहुत मार्केट भी दिखा देंगे कहां पर क्या चींद मिलता है अपने दोस्की दुक तो फिलाल अभी निकल रहा है उसके बाद मिलते हैं हमसे तो अभी आचके आंकुस्ताल रोड़ पे साथ मैंने बागू को ले लिया है यहां था जाएगा तो अच्छा रहेगा और एक से बले दो की बली बात है वहीं वाद है इसलिए साथ में ले लगता हूं हमेश्या साथ ही जब भी जाता हूं और आपी लालबाक से साइट आए काफी ता भीड़ है कि कि मंदे है इसलिए मार्केट बहुत ज़ादा भीड ह आपसे मिलते हैं तो अभी आ चुके शादा भाई की शॉप पे और यह शॉप है लालबा के अग्रेशन पार्क के पड़ोस में है तो टायर मैंने ले लिया है जो की पड़ा मुझे पुलब सही रेट में मिल गया अपना भाई है तो यही पंजाब टायर आप पीछे देख सकत बोर्डबे पंजाब टायर की शॉप है तो आप यहां से अब ले सकते हैं टायर वगेरा बागी बस यहां से इसको काम करवा के पिर आपसे मिलते हैं और दो ते नुकसान हो गया रास्ते में आते थे गाई को पीछे से इसने ठोक दिया है और हैडलाइन तो यह गाई हो गय सब्सक्राइब लगवाने के बाद आपसे मिलते हैं पिर दलवा लिया है अगला और पिछला भी ठीक है पाई ने बताया है पिछला भी जरूत नहीं है वह कभी और दलवा लेंगे फिलाल अभी यहां से निकलते हैं क्योंकि हैट लाइट जो तूट गया था उसको नाय ले अब जाएंगे जुनेद भाई की चाचा की शॉप पर वहीं से सर्जिस करवाएंगे बाबू को घर पर छोड़ देंगे इसके बाद देखते हैं तो नभीम भाई की शॉप शेयवा ने ले लिया है इंडिकेटर और मोविल अभी जा रहे हैं बागू के घर पे बहुत जादा क्योंकि मंडे को आज सारी दुपाने खुली है तो इस बज़े से बहुत जादा बीड भी है इसलिए बागू के घर पर जा रहे हैं और इसके बहुत के बिए मिल जादा रहे हैं यहाँ है और मैंट झाल झाल तो यह जा रहा हूं इसके नंबर प्लेट को और लाइन करवाने कि वह भी बहुत जरूरी है और लाइन नंबर प्लेट जो बार कोड़ वाले आ रहे हैं वहीं नंबर प्लेट डलवाना है क्योंकि अगर लगन हो जाओंगा तो वहां पर चकिंग होगी तो गाड़ी पकड़ी जा सकती है इसलिए नंबर प्लेट भी आज ही ओलाइन करवा जेते हैं तो अभी दूश की शॉप है वहीं से ओलाइन को रहते हैं तो यह जाना पड़ेगा क्योंकि काफी ज्यादा पुरानी गाड़ी हो गई है जाना पड़ेगा और वहां काफी टाइम होगे अभी पज़रा है साड़े लगबक चार बज़रा है और अभी जाना इसके सर्विसिंग के लिए भी लगबए एक घंटा वहां भी लगेगा तो मतलब आज पूरा ही बिजी रहे और आज बहुत जादा भी गर्मी भी है तो अब ले लिए तब तक इसको पीते हैं तो यहां से निकलते हैं पर तरविसिंग के लिए भी तो अब आज चुके हैं सुने द्वाई की शॉप पे और गाड़ी का काम चालू है चाचा हमारे काम चालू कर दिये हैं गाड़ी फोल खाल दिये हैं बड़ी असा अब लगबक गंटा लगेगा साड़े चार हो रहा है साड़े पांवे तक गाड़ी तयार होगे उसके बाद अभी थोड़ा मम्मी ने जो बताया था काम है वह इंपॉर्टेंट है जन्दी तो नहीं काम नहीं करेंगे तो घर पर पढ़ेगी डाट इसलिए जन्दी से काफी टाइम होगे सुबह नहीं दो बज़े निकला था और इधर उतर मारके में बहुत ज्यादा भीड़ती तो लिए बहुत ज्यादा टाइम लग गिया और वो चार आदधा घंड ता वहां बरबाद हो गया वहां पर अभी एजन्सी भी गया ता पूछ काया हूं उन्होंने कहा दक हो जाए जो है काम है चालो अपने अकील भाई जो है बहुत महिनत कर रहे हैं अकील भाई केमरा का हाई बोल दीजे एक बार है हाई सर्माग है ते या यहां लिए यहां बाई करवाते हैं काम बंकिल इसब कर देते हैं तो गयां जो है कारी हो înro 스यार आपर यहां से निकलते में बाच की शोप कोई सब्जी रखले लेना है किशलेड यूंशार को घर पे दैठक the घध अबरिया होगी नंबर प्रेड़ जे Infinite verse अब यहां से निकलते हैं मैंगाज की शौक पर वहां पर तोड़ा तरकाम है पिर सब्जी अबजी भी लेना है पिर दाइड आपको घर पे मिलते हैं गाड़ी एकदम से बढ़िया होगी नंबर प्रेड अब तीन-चार दिन में चेंज परवाई लेंगे तो गाइस जो है अब तक गाड़ी सर्वेसिंग का काम जो आज हो गया काफी दिन से पैंडिंग पड़ा था सोच रहते हैं आज कर आज कर बल तो बज़े से लेके अभी शाम के साड़े पाज हो रहा है अभी थोड़ा काम है वह गर की तबजी अब जी लाना है तो अभी जा रहे है एक दोश तो है गाइस अभी आज चुके हैं घर और टाइम हो रहा है साड़े छे दो बज़े से घर से निगले थे और साड़े शे बज़े का आज पहुंचे हैं और बाई का काम लगब लगब हो गया कुछ काम रहे भी गया है जैसे नंबर प्रेट अभी ऑल-लाइन करवाना था वह आज के देन नहीं हुआ मुझे जाना पड़ेगा वहां से नंबर अफिलेट ऑल-लाइन होगा और इंस्वरेंस का भी काम रहे गया वह भी करवाना जरूरी है सारे डॉक्मेंट्स काड़ी के जरूरी है तो कि अगर हम सीतापुर से बहुत आते हैं तो यह काम मलब यह सारे करने करने के लिए वीडियों करने के लिए इससे से काफी दोस्तों कर दो किरी है वीडियों करते हैं तो बस उन्हीं लग के बात सुनके आज का वीडियो चूड़ किया किया देखते हैं अगर आगे ऐसा ही कर पाते हैं तो ठीक है क्योंकि व्लॉगिंग करना भी बहुत दिफिकल्ट है यह आप लोग तोस्ते होंगे वीडियो देखके कि बस कैमरे का सामने बोलना और गाना कि आप लोग करके देखे तो पता चलेगा कि एक वीडियो बनाने में कितना मेहनत लगता है इसलिए पास दी मोटिवेशन हो गया से मलब कुछ ऐसे कमेंट्स के वज़े से या फिर दोगों के फोन कॉल्स के वज़े से लब कई लोग बोल रहा है कि कैसे वीडियो बनाते हो इ अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पिले से प्रिशन को सब्सक्राइब करें लिए और तकीव लगिंगी सपटें लुपार नहीं